लेना देना नहीं है। So today we have to start discussion about, आपको आइडिया आ ही गया होगा कि स्क्रीन के ऊपर जो कुछ दिख रहा है वो रेगुलर की तरह नहीं है जो रोज दिखता था, उससे कुछ तो अलग अभी स्क्रीन के ऊपर आपको दिखाई दे रहा है।
Recording in progress.
अब यहाँ पे लिंक लगाओ, देखो जैसे हमने न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन ये टॉपिक स्टडी किया है, पहले दिन से जो बातें मैंने एक्सप्लेन की थी रोज के लेक्चर में आके चार से पाँच एक घंटे तक वही बड़बड़ में कर रहा हूँ, नई कुछ बात यहाँ पे है ही नहीं, बस वहाँ पे बॉडी अलग आती है, डायग्राम अलग आती है, उनकी अरेंजमेंट अलग होती है, लेकिन हर एक क्वेश्चन को सॉल्व करने की जो प्रोसेस है वो ऑल टुगेदर सिमिलर होती है। ठीक है कि जैसे हम, अ, पहले फ्री बॉडी डायग्राम को इंट्रोड्यूस कर रहे थे तब मैंने कंसिडर किया था कि बॉडी अगर इक्विलिब्रियम में है, इक्विलिब्रियम में है मतलब अगर वहाँ पे एक्सेलरेशन नहीं है तो इक्विलिब्रियम दोनों केस में हो सकता है, अगर बॉडी रेस्ट में है तो, तो इक्विलिब्रियम होता ही है, लेकिन अगर बॉडी इन मोशन है एंड मोशन में अगर बॉडी की वेलोसिटी जीरो है तो उसको भी अपन बोलते हैं कि वो इक्विलिब्रियम में है। <clears throat> तो इक्विलिब्रियम में बॉडीज अगर है तो वहाँ पे वो एक दूसरे के साथ कैसे इंटरेक्ट करती है, वहाँ पे फोर्सेस कौन से कौन से होते हैं, इंटरनल फोर्स मतलब क्या, एक्सटर्नल फोर्स मतलब क्या, इन सारी बातों का इंट्रोडक्शन किया था। एंड तब से लेके अपन पढ़ रहे हैं, हर बार एक फोर्स कंपलसरी आता है, that is weight which is acting in vertically downward direction. अगर उसको सरफेस के ऊपर रख दिया तो सरफेस उसको नॉर्मल रिएक्शन प्रोवाइड करता है। ये दोनों तो हर बार थे, कोई भी एग्जांपल लिया उसको हमने लास्ट लास्ट में कंसिडर करना ही छोड़ दिया था क्योंकि उनका कुछ काम ही नहीं था, लेकिन उसको कंसिडर करना पड़ता है, वो होते ही है। उसके बाद हम एक एक कंडीशन बस ऐड करते गए। पहले इक्विलिब्रियम की एफबीडी एकदम आराम से ड्रॉ करके summation of forces along x equal to zero, summation of forces along y equal to zero, ये सारी बातें अप्लाई करने के बाद हमने वहाँ पे अगर सिस्टम इक्विलिब्रियम में नहीं है तो क्या होगा उसको देखना शुरू किया। और उसको देखने के लिए हमारे पास होते क्या है, ब्लॉक्स, उसके सिवा कुछ होता ही नहीं है। लेकिन ये ब्लॉक्स अपन पढ़ते नहीं है। मैंने उस दिन भी आपको ये बात बोली थी कि लोगों को ऐसे लगता है कि कशाला शिकायचं कुठं असतं हे, तो उनको समझ में आएगा कि जब PHYSICS पढ़ेंगे तो PHYSICS के रोज के लेक्चर में जो कंसेप्ट आती है वो 101 नहीं 201% हमारे डे टू डे लाइफ से जो है कनेक्टेड होती है, सराउंडिंग में हम उसके साथ इंटरेक्ट करते हैं। <clears throat> एंड वो पार्ट अपन यहाँ पे मतलब थोड़ा पिक्टोरिकल रिप्रेजेंटेशन देके एक्सप्लेन करने का ट्राई कर रहे हैं। तो होता क्या है कि बॉडीज होती है एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करती है, तो अपन हर बार घोड़ा, बैल, कार्ट, गाड़ी इनकी ड्राइंग तो ड्रॉ नहीं कर सकते, PHYSICS वालों को इतना टाइम होता नहीं है। तो हम करते क्या है, उनको रिप्लेस करते ब्लॉक से। फिर ये ब्लॉक की अरेंजमेंट आती है, जैसे पहले दिन जब ये इक्विलिब्रियम को छोड़ के क्वेश्चन आ रहे थे तो हमने ब्लॉक को डायरेक्ट एक दूसरे के कॉन्टेक्ट में रख दिया था। एंड जब ब्लॉक एक दूसरे के कॉन्टेक्ट में आ गए तब क्या होता था, एक ब्लॉक को पुश करो तो वो आगे के ब्लॉक को पुश करता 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 जाता था। और हमने तो एक ब्लॉक को पुश किया था, वो आगे के ब्लॉक को पुश कैसे कर रहा था, क्या था उनके बिटवीन,
Contact force.
Contact force.
Contact force.
Normal contact Force या फिर simply contact force, very good. तो वहाँ पे अपन आर निकालते थे, कॉन्टैक्ट फोर्स बोलते थे, नॉर्मल कॉन्टैक्ट फोर्स बोलते थे या फिर नॉर्मल कॉन्टैक्ट फोर्स की रिएक्शन बोलते थे, उसको कैलकुलेट करते थे। उसके बाद कल के लेक्चर में हमने क्या किया, ब्लॉक को कनेक्ट एक दूसरे के टच में नहीं रखा, उनको सेपरेट कर दिया। सेपरेट करने के बाद भी वही केस हो रही थी, एक को पुल करो, दोनों तीनों जितने वो पुल हो रहे थे। क्यों ऐसे? क्योंकि उनको हमने कनेक्ट किया था by using
String.
String.
String. आज भी हमें वही करना है, बस अपन स्ट्रिंग को S T R I N G का टी निकालेंगे, वहाँ पे पी लेके आएँगे, मतलब ब्लॉक्स को कनेक्ट करेंगे with the help of
String.
Spring.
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 Spring. तो इसलिए आपको स्क्रीन पे स्प्रिंग दिख रही होगी, ठीक है। मतलब आज की जो कंसेप्ट अपन पढ़ रहे हैं उसमें नई कुछ बातें तो मैं लेके आने वाला हूँ नहीं, क्योंकि लॉज ऑफ मोशन में मैंने पहले ही बोला था, पहले दिन जो बड़ा पढ़ाया था वही कंसेप्चुअल पार्ट था। अभी आगे बस उसके एप्लीकेशन चलते रहेंगे, चलते रहेंगे, ठीक है ना। अभी पंद्रह दिन और एक टॉपिक खत्म नहीं होने वाला, तो हर रोज जो है नई नई केसेस में ये कैसे अप्लाई किए जाते हैं उसके अबाउट अपन इंट्रोडक्शन देखने वाले हैं, ठीक है। तो कंसेप्ट वही रहेगी, मतलब ब्लॉक्स आएँगे, फिर ब्लॉक का खुद का वेट होगा, अगर उनको सरफेस के ऊपर रख दिया तो सरफेस वहाँ पे नॉर्मल कॉन्टैक्ट फोर्स एक्सर्ट करेगा। बस दो ब्लॉक को कॉन्टैक्ट में नहीं रख रहे अपन, एंड उनके बिटवीन का सेपरेशन जो है वो फील कर रहे हैं, अटैच कर रहे हैं with the help of spring. तो यहाँ पे टेंशन को हमें रिप्लेस करना पड़ेगा, <clears throat> टेंशन को हमें रिप्लेस करना पड़ेगा विथ स्प्रिंग का फोर्स। अब ये स्प्रिंग का फोर्स क्या होता है, किसके ऊपर डिपेंड करता है, कैसे कैलकुलेट करते हैं, इसका थोड़ा सा बेसिक आइडिया जो इस टॉपिक में एप्लीकेबल है वो हम यहाँ पे पढ़ेंगे, जिसको हुक्स लॉ भी बोला जाता है। लेकिन सेम स्ट्रिंग को हम जब इलेवेंथ एनसीईआरटी का पार्ट टू पढ़ेंगे उसमें हमें ऑसिलेशन या फिर एसएचएम पढ़ना है, तो बहुत सारी बातें हमें वहाँ पे भी देखना है, सीरीज पैरेलल अरेंजमेंट क्या होती है, उसमें क्या होता है, लेकिन उतना डीप में अभी नहीं जाएँगे, उतनी कंसेप्ट हमारे पास है ही नहीं सारी बातें समझने के लिए। तो इस टॉपिक में जो रिक्वायर्ड है हम उसको यहाँ पे बस उसको इंट्रोड्यूस करने वाले हैं, ठीक है। तो स्क्रीन के ऊपर स्प्रिंग दिख रही है आपको,
Yes sir.
Yes sir.
Yes.
तो अगर मैं यहाँ पे इस स्प्रिंग को, यहाँ पे एक छोटा सा मास रखा है, आपको दिख रहा होगा, तो इस मास को मैं स्प्रिंग के साथ कनेक्ट कर दे, कर दे रहा हूँ, ठीक है। अभी जो आपको ये, अ, ब्लू लाइन दिख रही है वो है एक्चुअल पोजीशन, जिसको बोला जाता है मीन पोजीशन या फिर इक्विलिब्रियम पोजीशन। तो पहले जो है इक्विलिब्रियम पोजीशन में ये स्प्रिंग कनेक्टेड होती है। अब मैंने क्या किया, यहाँ पे कोपरे में कॉर्नर में आपको एक येलो कलर का ब्लॉक दिखाई देगा, उसको मैंने उठा के स्प्रिंग के साथ कनेक्ट कर दिया। दिख रहा है सबको?
Yes.
Yes, sir.
Yes sir.
अब अगर मैं इसको छोड़ दूँगा तो क्या होगा, अभी मैंने पकड़ के रखा है, अभी मैं इसको छोड़ने वाला हूँ। अगर मैंने इसके छोड़ दिया तो क्या होता है, इसको ध्यान से ऑब्जर्व करो,
That block moved downward.
वेरी गुड, ब्लॉक डाउनवर्ड आता है, बरोबर, लेकिन ब्लॉक गिर रहा है क्या नीचे?
नो.
नहीं।
अभी आएगा धीरे धीरे, थोड़ा सा स्लो किया है प्रोसेस को, इसलिए थोड़ा सा डिले आपको दिखाई देगा। तो ये ब्लॉक देखो नीचे आ रहा है, लेकिन ब्लॉक गिर रहा है क्या?
नहीं।
No.
No sir.
क्यों नहीं गिर रहा है? स्प्रिंग उसको पकड़ के रख रही है।
स्प्रिंग को अटैच है।
यानी यहाँ पे जो उसका वेट mg vertically downward act होने वाला है, उसको कोई ना कोई यहाँ पे बैलेंस कर रहा है। एंड जो बैलेंस कर रहा है, हम पहले लेक्चर में उसको नॉर्मल कॉन्टैक्ट फोर्स बोलते थे, कल के लेक्चर में उसको हमने टेंशन इन द स्ट्रिंग बोला, आज के लेक्चर में बस नोमेनक्लेचर रिप्लेस होगा, उसको अपन स्प्रिंग का फोर्स बोलेंगे। एंड इसी स्प्रिंग के फोर्स को प्रैक्टिकली हर बार PHYSICS में बोला जाता है एज ए रिस्टोरिंग फोर्स। क्या बोला जाता है? रिस्टोरिंग फोर्स। तो जब भी स्प्रिंग की कंसेप्ट आएगी वहाँ पे रिस्टोरिंग फोर्स आएगा। अब इसको रिस्टोरिंग फोर्स क्यों बोला जाता है, उसको अगर आपको यहाँ पे देखना है, समझना है, तो देखो मैं क्या करता हूँ, ये जो ब्लॉक है उसको मैं खींचता हूँ नीचे, है ना, मैं उसको डाउनवर्ड डायरेक्शन में इस तरह से खींच रहा हूँ। और आपको जो यहाँ पे आ, कौन सा कलर है वो ग्रीन कलर है शायद से, ग्रीन के जैसा कलर है, मुझे कलर का थोड़ा सा प्रॉब्लम है, तो वो कलर की जो लाइन दिख रही है वो डिस्प्लेसमेंट रिप्रेजेंट कर रही है, ठीक है। तो मैंने अगर इस ब्लॉक को नीचे खींच लिया तो मैंने डिस्प्लेसमेंट किया इसका डाउनवर्ड डायरेक्शन में, समझ में आ रहा है सबको?
Yes.
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
अगर मैं इसको और नीचे खींचता जाऊँगा और नीचे खींचता जाऊँगा और नीचे खींचता जाऊँगा, मतलब इसका क्या बढ़ रहा है?
Length.
लेंथ बढ़ रही है या डिस्प्लेसमेंट बढ़ रहा है?
Displacement.
Displacement.
मैंने बोला ना ये जो वर्टिकली डाउनवर्ड कलर कौन सा है वो बोलो,
Green.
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 ग्रीन ही है ना, ओके ठीक है। तो ग्रीन कलर की जो लाइन है वो डिस्प्लेसमेंट रिप्रेजेंट कर रही है, तो उसका डिस्प्लेसमेंट मैं बढ़ाता जा रहा हूँ, ठीक है। तो मैंने इतना डिस्प्लेसमेंट बढ़ाया, देखो। अब ये डिस्प्लेसमेंट बढ़ाने के लिए मुझे क्या करना पड़ा, यहाँ पे ब्लॉक को पकड़ के नीचे
Force apply करना।
Force.
खींचना पड़ा। आपको नहीं दिख रहा है लेकिन मैं मेहनत से खींच रहा हूं उसको नीचे,
Yes sir.
Yes sir.
तो खींच रहा हूं मतलब मैं वहाँ पे वर्क कर रहा हूं, बराबर।
Yes.
Yes.
एंड पहले लेक्चर में मैं ये कंसेप्ट बोला था और उसके बाद हंड्रेड बार मैंने रिपीट किया है कि हमें हर बार PHYSICS में यही कंसेप्ट के ऊपर फोकस करना है। Every work done will get stored in the form of energy.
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 तो जो वर्क मैंने यहाँ पे किया है, लेफ्ट मोस्ट कॉर्नर में देखेंगे तो वहाँ पे आ, कुछ लाइंस दिख रही है आपको, कॉलम दिख रहे हैं देखो, जिनकी हाइट बढ़ गई।
Yes sir.
तो ये क्या है? ये है एनर्जी। कौन सी एनर्जी? Potential energy.
Potential.
समझ में आ रहा है? मतलब हमने वर्क किया, खाते पीते चार टाइम उसको पकड़ के मैंने नीचे खींचा, मतलब मैंने वर्क किया। वर्क जो किया था वो स्टोर हो गया in the form of potential energy.
अब इसके बाद में अगर मैं ब्लॉक को छोड़ दूँगा तो ब्लॉक को छोड़ने के बाद एकदम धीरे धीरे स्लो मोशन में उसको मैंने अरेंज किया है। देखो उसके साथ क्या होता है ब्लॉक के साथ। स्क्रीन के ऊपर फोकस करो, ब्लॉक मैंने छोड़ दिया है, अब वो आपको दिखाई देगा कि वहाँ पे दोनों भी ऑब्जर्व करो, स्प्रिंग को भी एंड ये लेफ्ट मोस्ट कॉर्नर में जो एनर्जी का कॉलम है उनको भी ऑब्जर्व करो, क्या हो रहा है, समझ में आ रहा है कुछ? ठीक है, ये कॉलम वाले कॉर्नर को छोड़ दो, बस स्प्रिंग को देखो क्या हो रहा है स्प्रिंग के साथ। हमने किधर खींचा था,
Downward.
Downward.
Downward
Downward.
छोड़ने के बाद स्प्रिंग कहाँ पे जा रही है,
Upward.
Upward.
Upward
Upward.
क्यों जा रही है?
सोर्स रिमूव किया ना।
स्प्रिंग की वजह से।
At
जो वर्क हमने किया था वो पोटेंशियल एनर्जी में स्टोर किया था, जैसे हमने उसको छोड़ दिया तो ये पोटेंशियल एनर्जी ने अगेन वर्क किया एंड वर्क करके ये स्प्रिंग उस ब्लॉक को कहाँ पे लेके जा रही है, ध्यान से देखो कहाँ पे चला गया वो।
At the tip.
Position जहाँ से खींचा था।
वेरी गुड, इक्विलिब्रियम पोजीशन, उसकी जहाँ से उसको हमने डिस्प्लेस किया था। यानी कि देखो क्या हुआ कि एक इक्विलिब्रियम पोजीशन है, इक्विलिब्रियम मतलब मा-, मालूम है कि नेट फोर्सेस वहाँ पे एक्ट होंगे वो जीरो है। हमने उसको अगर डिस्प्लेस किया था एक डायरेक्शन में छोड़ दिया तो ब्लॉक की स्प्रिंग की टेंडेंसी क्या है, ब्लॉक को कहाँ पे लेके जाने की टेंडेंसी है, अपने बोलो इक्विलिब्रियम पोजीशन पे।
इक्विलिब्रियम पोजीशन पे।
एक्सेलेंट। एंड इसी इक्विलिब्रियम पोजीशन को हम कंसीडर करते हैं as a mean position. Equilibrium position को हम कंसीडर करते हैं एज ए मीन पोजीशन। मतलब अगर मैं डाउनवर्ड खींचूँगा तो स्प्रिंग उसको ऊपर लेके जाएगी। अगर मैं यहाँ पे इक्विलिब्रियम पोजीशन से उसको इस तरह से वर्टिकली अपवर्ड कॉम्प्रेस करूँगा फोर्स अप्लाई करके, तब क्या होता है, अब हमें यही देखना है। तो स्क्रीन के ऊपर फिर से देखो, यहाँ पे मैंने क्या किया, नीचे से ऊपर मतलब वर्टिकली अपवर्ड फोर्स अप्लाई किया, यानी ब्लॉक को मैंने कॉम्प्रेस किया, पहले एक्सपांड किया था, तो डिस्प्लेसमेंट अपोजिट डायरेक्शन में हो गया, बराबर।
Yes.
Yes sir.
अगर मैं इस पोजीशन से अभी इस पोजीशन पे लेके जाने के लिए भी मुझे वर्क डन करना पड़ा, वर्क डन स्टोर हो गया in the form of potential energy, देखो कॉलम बढ़ गए पोटेंशियल एनर्जी के। तो अगर मैं यहाँ से इस ब्लॉक को अगर छोड़ दूँगा तो वो वही के वही रहना चाहिए था, लेकिन वो वहाँ पे नहीं रहेगा, कहाँ पे आना चाहिए,
Downward.
Equilibrium position.
नीचे, डाउनवर्ड। समझ में आ रहा है ना, मतलब आएगा अब नीचे, देखो ध्यान से, वन टू थ्री स्टार्ट, आगे, समझ में आ रहा है ना। मतलब <clears throat> स्प्रिंग का काम क्या है, उस ब्लॉक को अपने घर पे लेके जाना, मतलब अपने मीन पोजीशन पे लेके जाना, मतलब अपने इक्विलिब्रियम पोजीशन पे लेके जाना, ठीक है।
यस। Equilibrium.
तो ये इक्विलिब्रियम पोजीशन पे लेके जाने के लिए वहाँ पे एनर्जी होनी चाहिए। तो ये एनर्जी आएगी कहाँ से, वो तो मैंने पहले ही बोल दिया कि हम ही वर्क कर रहे हैं तो वो वर्क स्टोर हो रहा है in the form of energy, वही एनर्जी ब्लॉक को अपने मीन पोजीशन पे रिस्टोर करने के लिए यूटिलाइज की जा रही है। एंड इस पर्टिकुलर केस में जो फोर्स यूज होता है उस फोर्स को बोला जाता है एज ए रिस्टोरिंग फोर्स।
अभी आइडिया आ रहा है रिस्टोरिंग फोर्स क्यों बोला जाता है उसको?
Yes sir.
Yes.
ठीक है, रिस्टोरिंग फोर्स क्योंकि वो अपने पोजीशन मतलब अपने मीन पोजीशन पे इस ब्लॉक को रिस्टोर करने वाला है। ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पे सिंपल एक केस ले लूं, अब यहाँ पे ये नेचुरल, ये जो ब्लू लाइन आपको दिखाई देगी वो रिप्रेजेंट करेगी कि उसकी इक्विलिब्रियम पोजीशन कहाँ पे है। ठीक है, चलो अलग का अलग स्प्रिंग की कंडीशन ली मैंने। अभी दो स्प्रिंग है, दोनों में कंपेयर करना है हमें। तो ये जो ब्लू लाइन दिखाई दे रही है ये मतलब स्प्रिंग की इक्विलिब्रियम पोजीशन है। अगर मैं यहाँ पे स्प्रिंग के इक्विलिब्रियम पोजीशन पे एंड उसके बाद में इनको अगर मैं मासेस अटैच कर दूंगा, जैसे कि मैंने पहले वाली स्प्रिंग को यहाँ पे 100 जी जो वेट दिया है उसको कनेक्ट कर दिया है, एंड इसको कनेक्ट करने के बाद ये इक्विलिब्रियम में कहाँ पे आता है उसको हमें देखना है। ठीक है, रुक जाओ। तो ये इक्विलिब्रियम पोजीशन में आ गया। ठीक है, ग्रीन कलर की लाइन वहां पे शो कर रही है, वो उसकी इक्विलिब्रियम पोजीशन है। ठीक है, तो अगर मैं इस ब्लॉक को नीचे लेके आऊंगा, ये रेड कलर में जो दिख रहा है वहां तक अगर मैं इसको खींच दूंगा तो यहाँ पे क्या होगा, देखो यहाँ तक हमने अगर इसको खींच लिया ये रेड लाइन तक, मैंने मतलब मैंने क्या किया उसको फोर्स अप्लाई करके डिस्प्लेस कर दिया। अगर इस पोजीशन से मैं उसको छोड़ दूंगा तो ये अगेन अपनी इक्विलिब्रियम पोजीशन रीगेन करने वाला है। देखो अब मैं यहां से छोड़ता हूं तो ये ऊपर कहां तक जाता है, उसकी स्पीड को ऑब्जर्व करो, वहां पे वो कितनी लेंथ तक ऊपर जा रहा है उसको ऑब्जर्व करो। ठीक है, अभी सेम ब्लॉक है, मैं उसको क्या करूंगा, थोड़ा सा और ज्यादा खींचूंगा। अब खींचने के बाद उसकी स्पीड को ऑब्जर्व करो, कितनी फास्ट वापस जाता है या स्लो वापस जाता है एंड कितनी दूर तक वापस जाता है। ठीक है, मतलब ये ब्लू कलर की, सॉरी रेड कलर की जो लाइन थी पहले ऊपर थी, अब हमें नीचे लेनी पड़ेगी। ये या
सर अगर ज्यादा खींचा तो ज्यादा ऊपर जा रहा है।
वेरी गुड, तो वही हमें यहाँ पे देखना है कि अगर ये blue colour, sorry red colour की जो इक्विलिब्रियम की लाइन थी अभी मैं नीचे लेके गया, मतलब यहाँ तक हम उसको डिस्प्लेस कर रहे हैं, यहाँ से छोटू, छोड़ूंगा तो उसकी स्पीड को ऑब्जर्व करो और वो कितनी हाइट तक ऊपर जाता है वो भी देखो। क्या समझ में आ गया? यहाँ पे स्पीड बढ़ गई और ऊपर भी ज्यादा जा रहा है।
Yes sir.
इसका मतलब
Yes sir.
Yes sir.
जितना ज्यादा खींचेंगे उतनी फास्ट वापस जाएगा। इसको, इसको ही हम इक्वेशन के फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए बोल सकते हैं कि अगर ज्यादा फोर्स अप्लाई करेंगे तो क्या होगा, मतलब ज्यादा डिस्प्लेस करेंगे तो रिस्टोरिंग फोर्स की जो वैल्यू है वो भी ज्यादा रहेगी। क्लियर?
Yes.
Yes sir.
अब सेम केसेस में कुछ यहाँ पे क्वांटिटीज है जिनको हमें डिस्कस करना है टॉपिक में, इनको थोड़ा सा देख लेते हैं, इनको इंट्रो करा देते हैं, ठीक है, कि वहाँ पे जो फोर्सेस एक्ट होंगे, फिर वेलोसिटी कहाँ पे होगी, एक्सेलरेशन कहाँ पे एक्ट होगा, उन सबको हम यहाँ पे कंसिडर करने वाले हैं, ठीक है। Yes Shravan, day by day we have to improve it. <clears throat> तो देखो बेसिकली इस तरह की फिर से स्प्रिंग की कंडीशन आ गई एट द गिवन मोमेंट, वो अपने इक्विलिब्रियम पोजीशन में। अब मैं क्या करता हूं, यहाँ पे एक छोटा सा ब्लॉक कनेक्ट कर देता हूं इस स्प्रिंग को और उसको छोड़ देता हूं। छोड़ने के बाद वो फिर से एक पर्टिकुलर कंडीशन पे इक्विलिब्रियम पे आएगा, लेकिन इक्विलिब्रियम पे आते टाइम वहां पे जो हो रहा है उसको आप ध्यान से अगर देखेंगे तो वहां पे येलो ग्रीन येलो ग्रीन दो वेक्टर से ऊपर नीचे जा रहे हैं, ऊपर नीचे जा रहे हैं, उनको देखो ध्यान से। एक ग्रीन वेक्टर जो है पहले का, जो थोड़ी थिन लाइन है वो तो हमें मालूम है डिस्प्लेसमेंट है, लेकिन ये दूसरे दो वेक्टर जो है वो अपनी डायरेक्शन कंटिन्यूसली चेंज कर रहे हैं। समझ में आ रहा है?
सर एक एमजी और एक रिस्टोरिंग फोर्स है।
एक mg and restoring force, restoring force है ना वो ऑलवेज एक्ट होता है टुवर्ड्स मीन पोजीशन बेटा। तो जब तक अपन उसको डाउनवर्ड खींच रहे हैं तब तक रिस्टोरिंग फोर्स अपवर्ड ही जाएगा। तो ये जो है ये वेलोसिटी एंड एक्सेलरेशन की डायरेक्शन से, ठीक है। लेकिन मैंने पहले बोला है कि इतने डीप में इस टॉपिक में हमें एप्लीकेशन नहीं उसके, तो हम यहाँ पे सिर्फ फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट इनके ऊपर फोकस करने वाले हैं, ठीक है। तो अगर यहाँ पे बेसिकली हम अरेंजमेंट में आ, क्या करेंगे, जो स्प्रिंग है फर्स्ट वाली एंड सेकंड वाली स्प्रिंग है, दोनों को मैं अगर सेम मास कनेक्ट कर दूंगा और यहाँ पे बस मैं क्या कर रहा हूँ, दोनों स्प्रिंग में एक डिफरेंस मेंटेन कर रहा हूँ, ठीक है। ये ऊपर के कॉर्नर में एक ब्लू, ब्लू कलर है, एज्यूम करो ब्लू कलर की स्केल है, उसके ऊपर मैं थोड़ा सा वेरिएशंस लेके आ रहा हूं। और ये जो है ये है stiffness of the string, spring कितनी कड़क है, मतलब कितनी ज्यादा रिस्टोरिंग फोर्स अप्लाई कर सकती है, वो मैंने ये पहले वाले स्प्रिंग को बढ़ा दी, ठीक है। अब दोनों को बढ़ाने के बाद मैं क्या करूंगा, दोनों को सेम डायरेक्शन में, दोनों को सेम डायरेक्शन में मैं डिस्प्लेस करूंगा और वहां पे डिस्प्लेस करने के बाद उनका होता क्या है ये हमें ऑब्जर्व करना है, ठीक है। दोनों को कंपेयर करना है, ठीक है। दोनों का जो मास है वो सेम है। जिनकी स्क्रीन ब्लर है बेटा आपका कवरेज प्रॉब्लम होता है, चार चार बार वही मैसेज मत करो, है ना। चलो, तो बेसिकली यहाँ पे जो स्प्रिंग कनेक्टेड है टू द ब्लॉक, दोनों के मासेस सेम है, बस मैंने क्या किया है, पहली स्प्रिंग को थोड़ा सा दिख रहा है ना, डिफरेंस दिख रहा है ना, पहली भारी स्प्रिंग दिख रही है एकदम कड़क कड़क मतलब स्ट्रांग, जो थोड़ी सी थिक बन गई। अगर मैं दोनों को डिस्प्लेस करूंगा और इक्वल लेंथ से अगर उनको डिस्प्लेस करने के लिए मैं जा रहा हूं, तो डिस्प्लेस करने के बाद वहां पे क्या होगा वो हमें देखना है, ठीक है। तो यहां से इक्वल लेंथ से मैं उनको डिस्प्लेस करने वाला हूं।
आ, मेरे तरफ तो कवरेज क्लियर है बेटा, मैं मोबाइल पे चेक कर रहा हूँ, सो I think आपका बारिश की वजह से कवरेज इश्यू हो सकता है, ठीक है। अभी ये दोनों का डिस्प्लेसमेंट मैंने सेम किया है, अब इनको मैं छोड़ने वाला हूँ। छोड़ने के बाद ये दोनों मा-, दोनों में जो एक्ट होने वाला रिस्टोरिंग फोर्स है वो डिफरेंट होगा, उनका डिफरेंस कैसे होगा उसके ऊपर भी ध्यान देना है आपको। छोड़ दिया मैंने, तो दोनों के केस में मुझे बोलो किसका रिस्टोरिंग फोर्स ज्यादा हो गया, फर्स्ट वन और सेकंड वन?
First.
First.
First one.
समझ में आ गया ना? म-, म-,
First one.
Yes.
मतलब मासेस सेम है, बस मैंने क्या किया, स्टिफनेस मतलब कितनी अभी उस क्वांटिटी को मैं इंट्रोड्यूस करने वाला हूं उसको बोला जाता है, अ, force constant of the spring, के force constant of the spring, उसकी इक्वेशन भी अपन डिराइव करने वाले हैं। उसको मैंने बढ़ा दिया तो उसको बढ़ाने से कितनी फास्ट वो चली गई ऊपर, देखो, ठीक है। सो बेसिकली जो है आपकी ये कमेंट के ऊपर मैं अभी रिप्लाई नहीं देने वाला हूं, चार चार बार वही बात मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं आपको कि I am checking here, मेरे सामने मोबाइल है एंड मोबाइल पे मैं जो है पूरा लेक्चर यहाँ पे ऑब्जर्व करता हूँ कि आपको क्लियर दिखता है या नहीं है। तो अगर मेरे कवरेज में प्रॉब्लम होगा तो मुझे यहाँ पे समझ में आता है बेटा आपका नेटवर्क इशू है, चार चार बार वही मैसेज कर रहे हो तो ये मतलब not good. आप आपके कवरेज को थोड़ा सा इश्यू सॉल्व कर लो या फिर बाद में रिकॉर्डेड लेक्चर देखो, उसको मैं घर पे आके चेक नहीं कर सकता, ठीक है ना। चलो कम टू द पॉइंट। हाँ, तो ये बेसिकली मैंने क्या किया, स्प्रिंग की स्ट्रेंथ बढ़ा दी, स्प्रिंग कांस्टेंट बढ़ा दिया, तो पहली वाली स्प्रिंग देखो कितनी फास्ट चली गई। मतलब यहाँ पे होता क्या है कि डिस्प्लेसमेंट के ऊपर एक रिस्टोरिंग फोर्स डिपेंड, ये पहले हमने देखा था, याद है, इससे पहले सिर्फ डिस्प्लेसमेंट में Very कर रहा था, रुक जाओ, ठीक है।
Yes sir.
एंड दूसरी केस में अगर हमने स्प्रिंग फोर्स को, अ, जो था उसको अगर वेरी किया तो वहां पे भी क्या होता है, रिस्टोरिंग फोर्स वेरी होता है, ये भी हमने यहाँ पे अभी ऑब्जर्व किया। क्लियर? मतलब ये जो रिस्टोरिंग फोर्स होगा जो ब्लॉक को अपने पोजीशन पे लेके जाने के लिए रिस्पॉन्सिबल रहेगा, एक तो डिस्प्लेसमेंट के ऊपर डिपेंड करता है एंड दूसरा स्प्रिंग फोर्स या फिर फोर्स कांस्टेंट के ऊपर डिपेंड करता है। ये दोनों क्वांटिटी क्लियर हो रही है सबको?
Yes sir.
Yes no, ठीक है। तो इसी तरह से अगर इनके एनर्जी में होने वाला वेरिएशन इस टॉपिक में एप्लीकेबल नहीं है, वो अगर हमें यहाँ पे देखना है तो वो भी अपन ऑब्जर्व कर सकते हैं कि मीन पोजीशन पे कौन सी एनर्जी होती है एंड फिर बाद में एक्सट्रीम पे जाने के बाद एनर्जी में क्या डिफरेंस आता है, ठीक है। तो स्प्रिंग
Sir मुझे वो स्प्रिंग का स्टिफनेस इतने अच्छे से नहीं समझा।
वो अभी एक्सप्लेन करने वाला हूं मैं इक्वेशन के फॉर्म में। अभी बस, आ, याद रखो कि फोर्स कांस्टेंट होता है स्प्रिंग का, वो बढ़ाने से क्या होता है, रिस्टोरिंग फोर्स बढ़ता है, यही कंसेप्ट बस याद रखनी उससे, ठीक है।
Yes sir.
मैं इक्वेशन के साथ उसको एक्सप्लेन करने वाला हूं। अभी आप डायग्राम देखेंगे बोर्ड पे, तो अगर मैं इसको इक्विलिब्रियम पोजीशन से ऐसे कॉम्प्रेस करूंगा तो उस कॉम्प्रेशन के टाइम पे क्या हो रहा है देखो, ये जो इधर एनर्जी के कॉलम्स आपको दिख रहे हैं इनमें वेरिएशंस आ रहा है। कौन सी एनर्जी बढ़ गई इस पोजीशन पे?
काइनेटिक
नहीं, काइनेटिक का ग्रीन वाला है, ये पोटे,
potential
Potential.
Potential का है, Potential energy
Potential.
Potential Potential.
बढ़ गई, ठीक है। And अगर मैं इसको छोड़ दूंगा तो एनर्जी में वेरिएशन कैसे होता है उसको भी आप ध्यान से ऑब्जर्व करो। स्लो मोशन कर दिया मैंने, समझ में आ रहा है ना? मतलब जब वो मीन पोजीशन पे है, इक्विलिब्रियम पे है, तब पोटेंशियल एनर्जी कितनी है बोलो? अब आ गया मीन पोजीशन पे, तब पोटेंशियल एनर्जी कितनी है? जीरो है। एंड जब वो एक्सट्रीम पे आ रहा है तब काइनेटिक एनर्जी जीरो है। मतलब इस तरह से ये एनर्जी का जो इंटर कन्वर्जन है इनमें चालू रहता है, ठीक है। अभी इसको और अच्छी तरह से अगर यहाँ पे हमें ऑब्जर्व करना है तो हम यहाँ पे ये भी, अ, स्टेशनरी कंडीशन यहाँ पे ले सकते हैं कि सपोज ये स्प्रिंग है एंड इसको खींचने के लिए हम फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पे अप्लाइड फोर्स की वैल्यू एंड जो स्प्रिंग कांस्टेंट मैंने बोला था उसको वेरी करेंगे तो उससे क्या-क्या चेंजेस होते हैं वो भी दिखाई देगा। तो अगर मैं ये इक्विलिब्रियम पोजीशन से थोड़ा सा स्प्रिंग को खींच रहा हूं तो मैंने अभी तक कितना फोर्स अप्लाई किया? अभी रेड कलर में जो दिख रहा है that is the force जो हमने अप्लाई किया है।
Thirty six newton.
Thirty six.
Thirty six
नीचे 0.181 दिख रहा है, क्या है वो?
Thirty six.
displacement
Acceleration.
Displacement. Metre में एक्सेलरेशन होता है क्या? क्या है? डिस्प्लेसमेंट है।
Displace.
Okay, then blue colour में भी 36 न्यूटन दिख रहा है, लेकिन वो अपोजिट डायरेक्शन में, वो क्या है?
स्प्रिंग का फोर्स।
वेरी गुड, जिसको हमने क्या बोलने का मतलब डिसाइड किया है?
रिस्टोरिंग फोर्स
रिस्टोरिंग फोर्स, बराबर।
Restoring force.
अब मैं क्या करूंगा, थोड़ा सा और डिस्प्लेसमेंट बढ़ा दूंगा, ठीक है। चलो अच्छी बात है, इसको 60 तक लेके आते हैं। अब क्या हुआ, डिस्प्लेसमेंट बढ़ा दिया मैंने,
दोनों भी फोर्स इक्वल।
डिस्प्लेसमेंट बढ़ा।
0.298 हो गया। अप्लाइड फोर्स कितना हो गया, 60 न्यूटन, और
सिक्सटी
यस।
रिस्टोरिंग फोर्स कितना है,
Sixty.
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 इसको मैं और बढ़ाऊंगा, 100 तक करूंगा तो
हंड्रेड।
सेम है सर।
Same है।
इसका मतलब क्या होगा, हर बार स्प्रिंग में जो उसको डिस्प्लेस करने के लिए हमने अप्लाइड फोर्स अप्लाई किया है उतने ही मैग्नीट्यूड का, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में कौन होता है, रिस्टोरिंग फोर्स होता है, ठीक है।
रिस्टोरिंग।
ये मीन पोजीशन से अपन स्प्रिंग को एक्सपांड कर रहे थे तब की केस है, बोलो।
Sir sir at mean position potential energy zero, पर वहां पे काइनेटिक एनर्जी कैसी होती है?
यस, मैक्सिमम होती है, हाईएस्ट होती है, क्योंकि मीन पोजीशन में वो एकदम स्पीड में आता है।
हाँ सर।
क्यों आता है स्पीड में, अब ये बोलो। रिस्टोरिंग फोर्स तो मीन पोजीशन पे लेके जा रहा था, लेकिन वहां पे रुकता नहीं, वहां पे तो एकदम जोर से चला जाता है। क्यों होता है ऐसे?
सर मुझे क्वेश्चन नहीं समझा।
क्वेश्चन ये है मेरा कि रिस्टोरिंग फोर्स का काम क्या था, उस ब्लॉक को मीन पोजीशन पे आके रोकना,
यस सर।
लेकिन वो रुक नहीं रहा था, देखा ना हमने, ऊपर जा रहा था, एकदम कॉम्प्रेस कर रहा था स्प्रिंग को। कौन रिस्पॉन्सिबल है उसको?
सर क्योंकि नीचे से हम फोर्स भी तो ज्यादा लगा रहे हैं, फिर वहां पे उसकी एक्शन रिएक्शन हो रही।
और थोड़ा जाओ, और थोड़ा बोलो, सोचो।
हमने फोर्स अप्लाई किया डाउनवर्ड डायरेक्शन में, वहाँ पे डिस्प्लेसमेंट हो गया, वो समझ सकते हैं। वापस लेके जाने के लिए रिस्पॉन्सिबल रिस्टोरिंग फोर्स था, तो उसने तो मीन पोजीशन पे लेके जाने के बाद रोकना चाहिए था, क्यों नहीं रुक रहा था?
सर उस स्प्रिंग के टेंशन की वजह से।
सर उसकी स्पीड उसने स्पीड ज्यादा गेन कर ली।
स्पीड ज्यादा गेन कर ली, मतलब क्या हो गया? स्प्रिंग का फोर्स तन्विशा करेक्ट है, लेकिन स्प्रिंग का फोर्स मीन पोजीशन पे लेके जा रहा था, वो ऊपर कैसे चला गया? सोचो, इसी टॉपिक की कंसेप्ट है, सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। ट्रक से गिरने वाला आदमी, बस से नीचे गिरने वाला आदमी,
थोड़ा सा आगे जाके गिरता है।
इनर्शिया कौन लेके जा रहा है उसको?
सर
Inertia.
Inertia of Motion.
Inertia.
असं एवढ्या लवकर विसरले तर कसं चालेल बरं बेटा? चलो अभी मैं स्प्रिंग को, अगर इस स्प्रिंग को इनर्शिया ऑफ मोशन ना बेटा, रेस्ट का नहीं, तो अगर इस स्प्रिंग को मैं कॉम्प्रेस करने के लिए इस डायरेक्शन में फोर्स अप्लाई कर रहा हूं तो देखो डायरेक्शंस कैसे चेंज हो गए। मतलब अप्लाइड फोर्स रेड कलर का है, तो हमने अभी दूसरे डायरेक्शन में अप्लाई कर दिया तो रिस्टोरिंग फोर्स की डायरेक्शन रिवर्स हो गई, क्योंकि रिस्टोरिंग फोर्स का काम ही होता है कि ब्लॉक को या फिर स्प्रिंग को इक्विलिब्रियम पोजीशन में, मतलब मीन पोजीशन में लेके आना। ठीक है, अभी मैं इस स्प्रिंग को फिर से मीन पोजीशन पे लेके आता हूं और आपको जस्ट फॉर एग्जांपल एक्सप्लेन करता हूं कि जब मुझे यहां पे डिस्प्लेसमेंट 0.5 मीटर रिक्वायर्ड है तब कितना फोर्स अप्लाई किया है मैंने।
Hundred newton.
Hundred.
अगर मुझे, अगर मैंने उसी स्प्रिंग का थोड़ा सा स्टिफनेस बढ़ा दिया, जिसको अपन स्प्रिंग कांस्टेंट बोलने वाले हैं, उसको बढ़ा दिया और उसको बढ़ाने के बाद अगर मुझे स्प्रिंग का फिर से डिस्प्लेसमेंट 0.5 मीटर करना है, होगा ही नहीं क्योंकि मेरे पास मैक्सिमम फोर्स 100 न्यूटन है, तो 100 मीटर, 100 न्यूटन फोर्स से वहां पे कितना डिस्प्लेसमेंट हो गया, बस आधा ही हो गया, 0.56 ही हो गया।
Two fifty.
समझ में आ रहा है ना?
Yes.
अगर मैं इस स्टिफनेस को और थोड़ा सा बढ़ा दूं, ये इक्विलिब्रियम पोजीशन आती क्यों नहीं है, आगे ऐसे अज्यूम करते, इसको मैंने इतना बढ़ा दिया, एकदम भारी स्प्रिंग, कड़क स्प्रिंग आ गई। अब अब इसको खींचने के लिए मैं फोर्स अप्लाई कर रहा हूं तो देखो 100 न्यूटन कितना डिस्प्लेसमेंट कर रहा है, 0.112 मीटर। अगर मैंने इसको 1000 कर दिया के को, स्प्रिंग कांस्टेंट को, फिर इसको खींच रहा हूं तो सिर्फ 0.1 मीटर इतना डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। ठीक है, और रिस्टोरिंग फोर्स तो उतना ही है।
Yes sir.
तो समझ में आ रहा है, आइडिया आ रहा है इसका? सेम केस जो है हम ऐसे स्प्रिंग के दो स्प्रिंग के सिस्टम, सिस्टम के लिए भी ऑब्जर्व कर सकते हैं।
Yes.
यहाँ पे अगर मैंने, अ, स्प्रिंग का जो फोर्स कांस्टेंट है उसको बढ़ा दिया और जो अप्लाइड फोर्स है वो यहाँ पे मैक्सिमम जितना पॉसिबल था उसको अप्लाई कर दिया, तो उस पर्टिकुलर केस में कितना 0.169, मतलब दो स्प्रिंग है तो वहाँ पे डिस्प्लेसमेंट में क्या चेंजेस हो रहे हैं वो देखो। अगर यहाँ पे मैक्सिमम स्प्रिंग कांस्टेंट रखेंगे तो वहाँ पे 0.1 होता था, अभी तो 0.08 ही हो रहा है। मतलब स्प्रिंग अगर कनेक्शन में कनेक्ट करेंगे तो वहाँ पे कुछ चेंज ऑकर होता है, लेकिन उसको अभी नहीं देखना है, हम आगे वाले टॉपिक में देखने देखेंगे। तो एनर्जी का देखो, सिर्फ पोटेंशियल एनर्जी की बात करेंगे, उसको अगर मीन से एक्सट्रीम तक लेके जाएँगे तो वहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम हो रही है, ठीक है। लेकिन अगर इस पोटेंशियल एनर्जी को मुझे और बढ़ाना है तो मैं स्प्रिंग कांस्टेंट को बढ़ाता हूँ। स्प्रिंग कांस्टेंट बढ़ाया मतलब क्या होगा, खींचने के लिए हमें ज्यादा फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा, मतलब वर्क भी ज्यादा करना पड़ेगा। वर्क ज्यादा कर रहे मतलब पोटेंशियल एनर्जी बढ़ गई। देखो अगर फिर से मैं इसको मीन पोजीशन पे लेके जाऊँगा, स्प्रिंग कांस्टेंट को और बढ़ाऊँगा तो पोटेंशियल एनर्जी बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है। इसका मतलब क्या हो रहा है कि ये स्प्रिंग कांस्टेंट जितना ज़्यादा होगा उतना हमें वर्क ज़्यादा करना पड़ेगा उसको डिस्प्लेस करने के लिए, एंड उसके अकॉर्डिंग जो है बेसिकली वहाँ पे जो एनर्जी है वो वैरी होती जाएगी। इसको अगर ग्राफिकली भी प्लॉट करेंगे तो यहाँ पे हमें ग्राफ भी मिलता है, जो ग्राफ पैराबोलिक एक्सप्लेन करता है कि अगर ये पोजीशन में आ गई बॉडी मीन पोजीशन पे तो यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी ऑब्वियसली जीरो होती है एंड एक्सट्रीम पे क्या होती है, मैक्सिमम होती है। लेकिन जब अपन ऑसिलेशंस पढ़ेंगे तब इससे रिलेटेड बहुत ज्यादा डिस्कस करना है। अभी पॉइंट टॉपिक के ऊपर आते हैं जो हमें यहाँ पे डिस्कस करना था, ठीक है। तो जो अब तक हमने डिस्कस किया, ऑब्जर्व किया, वही आपको स्क्रीन पे फिर से दिख रहा है। तो यहाँ पे देख रहे होंगे आप, एक स्प्रिंग है, उसको ब्लॉक कनेक्ट किया है, ब्लॉक को डिस्प्लेस करके छोड़ दे रहे हैं, तो वो स्प्रिंग क्या कर रही है, ब्लॉक की मोशन परफॉर्म करा रही है।
सर
और इसी को अपन, अ, अभी डिस्कस करना शुरू करने वाले हैं। तो आज का हमारा जो डिस्कशन होगा वो रहेगा related to spring, spring related problem. अभी आपको सारी चीजें एकदम अच्छे से समझ में आ गई है, तो सीधा अपन इक्वेशंस क्या होंगे, हाँ
सर अभी आपने स्प्रिंग के बारे में बहुत सारे पॉइंट बोले तो आप एक बार प्लीज वो लिखा सकते हो।
हाँ हाँ जितनी इंपॉर्टेंट है मैं लिख के भी देता हूँ, ठीक है। तो बेसिकली क्या हो रहा है, ऊपर के डायग्राम में जो था उसको अगर फिर से मैं यहाँ पे प्लॉट करूंगा, उसे ड्रॉ करूंगा, तो यहाँ पे जो एक ब्लॉक हमने प्लेस किया है और ये ब्लॉक जो है ये कनेक्टेड है विद the spring, इस तरह की स्प्रिंग इसको कनेक्टेड है, ठीक है।
हाँ सर।
तो ये हो गई उसकी मीन पोजीशन, इक्विलिब्रियम पोजीशन, जो अपन पहले भी देख चुके हैं, ये इक्विलिब्रियम पोजीशन है। अगर इस इक्विलिब्रियम पोजीशन से अगर मैं इस ब्लॉक को पकड़ के अगर थोड़ा खींचूंगा तो ये क्या हो जाएगा, खींचने के बाद सपोज यहाँ पे आ गया, ये नेक्स्ट पोजीशन इसकी, तो यहाँ पे ब्लॉक को मैं लेके आ गया। तो इस पर्टिकुलर केस में हमने ब्लॉक को एक्स इतने डिस्टेंस से डिस्प्लेस किया है, समझ में आ रहा है ना। डिस्प्लेस करने के लिए हमने इस डायरेक्शन में एफ इतना फोर्स अप्लाई किया था। अगर इस फोर्स को अपन निकाल देंगे, छोड़ देंगे, रिमूव करेंगे, तो उसके बाद क्या होगा, What will happen?
Spring move towards uh, equilibrium.
Equilibrium position. और वापस लेके जाने के लिए जो फोर्स होता है उसको अपन बोलते हैं as a restoring force. Restoring force, restoring force क्यों बोलना है उसको? वर्ड पे कॉन्सेंट्रेट करो। रिस्टोर कर रहा है, कहां पे रिस्टोर कर रहा है? अपने ओरिजिनल Position पे, अपने मीन पोजीशन पे।
Mean position.
That's why ये रिस्टोरिंग फोर्स हो गया। अब ये रिस्टोरिंग फोर्स हमने पहले भी देखा था कि अगर इसको डिस्प्लेस ज्यादा करेंगे तो फोर्स ज्यादा होगा, मतलब ये रिस्टोरिंग फोर्स जो है वो हमेशा से डिपेंड करता है डिस्प्लेसमेंट के ऊपर। किसके ऊपर डिपेंड करता है? डिस्प्लेसमेंट के ऊपर। यानी एफ होता है proportional to minus of x.
डिस्प्लेसमेंट।
Clear? अब उसमें कंडीशन क्या है कि वही भी इस, इस तरफ डिस्प्लेस करेंगे या फिर इस तरह से कॉम्प्रेस करके ये ब्लॉक जो है ये मीन पोजीशन या ऊपर की मीन पोजीशन ये इस तरफ डिस्प्लेस करेंगे तो रिस्टोरिंग फोर्स क्या है? इस केस में ये एफ आर रिस्टोरिंग फोर्स इधर एक्ट होगा एंड इस केस में रिस्टोरिंग फोर्स जो है ये इधर मीन पोजीशन के टुवर्ड्स एक्ट होगा। समझ में आ गया? अभी ये समझ में आना ही चाहिए, इससे ज्यादा पिक्टोरिकल अपन यहाँ पे बना नहीं सकते। तो यहाँ पे जो रिस्टोरिंग फोर्स होता है, रिस्टोरिंग फोर्स, तो इसको मैं लिख सकता हूं, इंट्रो कर सकता हूं इसका कि force exerted by spring on block to restore it to its original बोलो या फिर इक्विलिब्रियम पोजीशन। ठीक है, इक्विलिब्रियम पोजीशन पे लेके जाने के लिए, रिस्टोर करने के लिए जो रिस्पॉन्सिबल फोर्स है स्प्रिंग का, ये एक्सर्ट कौन कर रही है? स्प्रिंग कर रही है, उसको बोला जाता है रिस्टोरिंग फोर्स। अब ये रिस्टोरिंग फोर्स जो है it is proportional होता है to the minus of x. हर बार ये डिस्प्लेसमेंट के साथ में, मतलब डिस्प्लेसमेंट के ऊपर डिपेंडेंट है। अभी हमने देखा था कि अगर उसको ज्यादा खींचेंगे डिस्प्लेसमेंट ज्यादा होगा तो फोर्स ज्यादा एक्ट होता है, लेकिन हर बार अगर अपन उसको नीचे खींचते थे तो फोर्स ऊपर लेके जा रहा था, अगर उसको अपन ऊपर कॉम्प्रेस कर रहे थे तो फोर्स नीचे लेके आ रहा था। हर बार डायरेक्शन अपोजिट थी, that's why हमने यहाँ पे निगेटिव साइन लिया है। तो यहाँ पे अपन लिख सकते हैं कि निगेटिव साइन इंडिकेट्स that कि force and displacement are in opposite direction. Force and displacement हमेशा से एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में रहेंगे। क्लियर?
यस.
तो इस फोर्स को अपन प्रोपोर्शनलिटी निकाल के कांस्टेंट लेके आते हैं यहाँ पे और सिंप्लीफाई करते तो ये बनेगा F equals to minus of K into X. और यहाँ पे के का मतलब होगा क्या होगा बोलो? के का मतलब
Spring constant.
Spring constant या फिर फोर्स कांस्टेंट। जो अपन स्टिफनेस ऑफ the string बोलते थे ना, तो वो स्टिफनेस मतलब कौन था, ये के था। तो ये के को अगर अपन यहाँ पे डिफाइन कर रहे हैं तो कैसे डिफाइन करना पड़ेगा, देखो स्प्रिंग कांस्टेंट ऊपर के फॉर्मूले से अपन इसको डिफाइन करेंगे, ये डिनोटेड बाय के रहेगा एंड ये सिर्फ मटेरियल ऑफ द स्प्रिंग, जैसे कि आप देखते थे मैं के बढ़ा के बढ़ाता था, स्प्रिंग कांस्टेंट बढ़ाता था, स्प्रिंग जो है वो थिक बनती जाती थी, मतलब वो स्प्रिंग के ऊपर डिपेंड करता है मैन्युफैक्चर करते टाइम हमने उसको कितना रखा है। और इसको डिफाइन करेंगे अपन as force per unit displacement, force per unit displacement, यानी कि K is equals to रहेगा F by x। अभी मैंने निगेटिव साइन को छोड़ दिया क्योंकि निगेटिव साइन का मतलब वैल्यू कम है ऐसा नहीं था, उसका मतलब इतना ही था कि दोनों अपोजिट डायरेक्शन में थे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इतने सारे डिस्कशन का कंक्लूजन एक ही है कि हर बार जो हम पहले नॉर्मल कॉन्टैक्ट फोर्स कंसीडर करते थे, उसके बाद में लास्ट लेक्चर में हमने tension in the string consider किया था। अब के बाद में जब भी स्प्रिंग रिलेटेड इशू आएगा डिस्कशन करेंगे, तब हमें क्या करना है, स्प्रिंग का फोर्स मतलब ये F equals to minus of K X से उसको रिप्लेस करना है। क्लियर?
Yes sir.
Yes sir.
तो यहां से इसका एस यूनिट बोलो क्या होगा स्प्रिंग कांस्टेंट का,
Newton per metre.
Newton per metre. Dimensions
M one T minus two.
भूल गए dimensions, M one T minus two, test आ रही है प्रिपेयर करो उसके लिए, ठीक है। M one T minus two ये उसके डायमेंशंस रहेंगे एंड ये जो है बेसिकली डिपेंड करता है मटेरियल ऑफ द स्प्रिंग के ऊपर। तो यहाँ पे आपको फिर से स्ट्रिंग की तरह कंडीशन कंसीडर करनी है कि if spring is massless then tension in the spring, उसी को अपन यहाँ पे रिस्टोरिंग फोर्स कंसीडर करने वाले हैं, will be same at every point. Yes, तो नॉर्मली हर बार जब भी क्वेश्चंस आएंगे तो ये जो है मासलेस की कंडीशन होती है, इसको छोड़ के अगर कुछ है तो आपको मेंशन करके देंगे कि इसका मास इतना है, इसकी लेंथ इतनी है, तब जाके हम उसको कंसीडर करेंगे, अदरवाइज हमें उसको कंसीडर नहीं करना है, हम उसको डायरेक्टली निगलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो ये बेसिक केस होती है स्प्रिंग कांस्टेंट की। तो अभी बेसिक आइडिया तो आपको आ गया, लेकिन एक्चुअल में जब जब तक क्वेश्चन सॉल्व नहीं करेंगे तब तक आपको समझ में नहीं आएगा कि ये स्प्रिंग की केस में क्या होता है, कैसे होता है। तो उसके लिए आपको बोला गया है क्वेश्चन है डायरेक्ट, एक ऐसे सरफेस है, यहाँ पे फिर से स्प्रिंग कनेक्ट की है टू the block, आपको बोला है कि इस स्प्रिंग के लिए जो के है वो दिया है आपको एज 100 न्यूटन पर मीटर। अब न्यूटन पर मीटर में आ गया मतलब वो कंफर्म क्या रहेगा, स्प्रिंग कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। ये आइडिया आपको आना चाहिए, ठीक है।
Spring constant.
और यहाँ पे बोला है कि इस ब्लॉक का जो मास है वो दिया है आपको 10 केजी। अगर ये इक्विलिब्रियम पोजीशन में है तो स्प्रिंग जो है उसमें टेंशन कितना इंड्यूस्ड होगा, या फिर उसको अपन रिस्टोरिंग फोर्स बोल रहे हैं तो वो रिस्टोरिंग फोर्स कितना रहेगा अगर ये इक्विलिब्रियम पोजीशन में है तो। बोलो, ये मीन पोजीशन है, इक्विलिब्रियम पोजीशन है, डिस्प्लेसमेंट हुआ ही नहीं है। पहली स्टेप में हमें करना क्या पड़ेगा, यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, free body
FBD.
FBD. तो ये ब्लॉक के लिए फ्री बॉडी डायग्राम बनेगी जिसमें डाउनवर्ड कौन एक्ट होगा,
M G.
MG, उसको बैलेंस करेगी नॉर्मल रिएक्शन। लेकिन यहाँ पे summation of forces along Y zero है, इसका मतलब अपन लिख सकते हैं कि एन इज इक्वल्स टू है M G, that is 100 newton. At the same time यहाँ पे ये जो ब्लॉक है हमने उसको यहाँ पे जो फोर्स अप्लाई किया है वो अगर जीरो है तो इसको रिस्टोर अप्लाई, रिस्टोर जो रिस्टोरिंग फोर्स होगा वो भी कितना रहेगा, जीरो रहेगा। अगर ये इक्विलिब्रियम पोजीशन मतलब मीन पोजीशन पे है तो। देखो इक्विलिब्रियम है लेकिन मीन है, मतलब उसका डिस्प्लेसमेंट हुआ ही नहीं, हमने फोर्स अप्लाई किया ही नहीं, मतलब यहाँ पे फोर्सेस अलोंग एक्स डायरेक्टली कितने रहेंगे, जीरो रहेंगे। अब इस सेम क्वेश्चन को मैं थोड़ा सा मॉडिफाई करके इस तरह से एक्सप्लेन करूंगा कि वही स्प्रिंग है, वही ब्लॉक है, ये उसकी मीन पोजीशन थी, एंड अगेन यहाँ पे ये इक्विलिब्रियम में है, मतलब इक्विलिब्रियम में मीन पोजीशन पे भी होगा या फिर दूसरी पोजीशन पे भी होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमें बोला गया है कि इसका जो डिस्प्लेसमेंट है अगर वो 10 सेंटीमीटर है, डिस्प्लेसमेंट कितना है 10 सेंटीमीटर है, तो उस पर्टिकुलर केस में अगर स्प्रिंग का कांस्टेंट 100 न्यूटन पर मीटर है तो इसका मतलब वहां पे रिस्टोरिंग फोर्स कितना होगा, ये आपको कैलकुलेट करना है। 10 न्यूटन, वेरी गुड। कैसे कैलकुलेट करेंगे? रिस्टोरिंग फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, K into X, negative sign हर बार कंसिडर नहीं करेंगे, उसकी मीनिंग एक बार समझ में आ गई थी छोड़ दो। तो K यहाँ पे दिया है 100 इंटू डिस्प्लेसमेंट कितना कर रहे हैं डिस्प्लेसमेंट अपन 10 सेंटीमीटर। अब 10 सेंटीमीटर का मतलब होता है, सॉरी 10 सेंटीमीटर का मतलब होता है 10 इंटू 10 की पावर माइनस टू मीटर, यानी ये 10 की पावर माइनस वन आएगा, तो ये k into x बनेगा 100 इंटू 10 की पावर माइनस वन, यानी रिस्टोरिंग फोर्स आ गया 100 न्यूटन। क्लियर?
Yes.
बस आपको स्प्रिंग की केस में जो है ना वो कभी-कभी रिस्टोरिंग फोर्स बोल सकते हैं या फिर टेंशन बोल सकते हैं, ठीक है ना। तो हमें दोनों को जो है एज ए सेम कंडीशन में ट्रीट करना है। तो इस तरह की कंडीशन दी जाती है, या फिर आपको बोला जाता है कि ऐसे वर्टिकल सपोर्ट पे एक स्प्रिंग है और जिसको अपन क्या कर रहे हैं, एक ब्लॉक से कनेक्ट कर रहे हैं और इस ब्लॉक का मास दिया है आपको एज ए टेन के जी। तो उस पर्टिकुलर केस में आपको बोला गया है कि जो स्प्रिंग में टेंशन डेवलप होगा वो कितना रहेगा। इस पर्टिकुलर केस में अगर ये इक्विलिब्रियम की केस दी रही है आपको, तो यहाँ पे टेंशन इन द स्प्रिंग जो डेवलप होगा वो कितना रहेगा। टेंशन तो डेवलप होगा ही क्योंकि वो एक्सपांड हो रही है, तो वही है रिस्टोरिंग फोर्स, उसी को अपन टेंशन भी कंसीडर कर सकते हैं स्ट्रिंग की तरह। बोलो। वेरी गुड। क्या होगा, फिर से फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ करनी पड़ेगी। अब इसकी फ्री बॉडी डायग्राम में क्या होगा, इसका मास अगर टेन के जी है तो वर्टिकली डाउनवर्ड कौन एक्ट होगा, हंड्रेड न्यूटन। इक्विलिब्रियम पोजीशन है मतलब यहाँ पे टी नॉट इसको बैलेंस करेगा, ये टेंशन है तो दूसरा कोई है नहीं, मतलब ये T naught equals to hundred newton बनेगा। हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में फोर्सेस ही नहीं है तो उसको कंसिडर करने की रिक्वायरमेंट ही नहीं रहेगी। क्लियर?
Yes.
Yes.
अगर आपको बोला है कि ये टी नॉट हंड्रेड न्यूटन है, ये टी नॉट हंड्रेड न्यूटन है मतलब कौन हंड्रेड न्यूटन है, रिस्टोरिंग फोर्स ही हंड्रेड न्यूटन है ना, फिर से दोनों सेम ही होते हैं, ठीक है। तो अगर इस स्प्रिंग के लिए बोला है कि के फिफ्टी न्यूटन पर मीटर है, तो यहाँ पे ये इक्विलिब्रियम पोजीशन से इसका डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ होगा, बोलो। वेरी गुड। क्या करना होगा हमें, F equals to K into X, X equals to F by K करना पड़ेगा। एफ कितना है हंड्रेड, के कितना है fifty, so displacement will be two metre. Shivam check कर एकदा, शिवम आंसर फिर से बोल मुझे।
सर ये restoring force opposite in the direction of mg होता है।
ऐसे नहीं है, वो हर बार बॉडी को इक्विलिब्रियम पोजीशन की टुवर्ड्स लेके जा रहा है, उस डायरेक्शन में होता है,
हाँ sir.
ठीक है। चलो अब यहाँ पे कोई भी अरेंजमेंट देंगे तो इसमें कोई चेंजेस ऑकर नहीं होंगे। जैसे कि आपको फिर से इस तरह से कंफ्यूज करने के लिए बोलेंगे कि ब्लॉक को डिस्प्लेस करने के लिए अब जो फोर्स एक्ट हो रहा है वो हॉरिजॉन्टल नहीं है, वो इस पर्टिकुलर डायरेक्शन में, इंक्लाइन डायरेक्शन में एक्ट हो रहा है एट एन एंगल थीटा, और ये एक्ट होने वाला फोर्स अगर आपको बोलेंगे कि ये एफ है, इस ब्लॉक का मास अगर आपको दिया है कि एम है, तो उस पर्टिकुलर केस में आपको यहाँ पे पहले ड्रॉ करनी है इसकी free body diagram. Free body diagram draw करने के बाद यहाँ पे टेंशन इन द स्प्रिंग कितना डेवलप होगा वो कैलकुलेट करना है, and tension in the spring develop होने के बाद यहाँ पे कितना डिस्प्लेसमेंट होगा जब इक्विलिब्रियम आ जाएगा वो भी कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो ये डिस्प्लेसमेंट रहने दो, पहले free body diagram and tension चाहिए। तो मुझे बोलो फ्री बॉडी डायग्राम में
Tension F cos theta.
वेरी गुड। पहले फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ कर लेते हैं। क्या होगा, ये ब्लॉक है, नीचे कौन जाएगा
M G
mg
M G
उसको बैलेंस करने के लिए,
normal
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 लेकिन यहाँ पे जो फोर्स है वो अगर इंक्लिनेशन मतलब हॉरिजॉन्टल वर्टिकल के अलोंग अगर एक्ट नहीं हो रहा है तो हमें उसके लेने पड़ेंगे,
component
components
component
तो हॉरिजॉन्टल component,
component
F cos theta
तो vertical component
F sine theta
F sine.
F sine theta.
And पीछे कौन खींचेगा,
Tension.
tension
tension.
Tension मतलब वही रिस्टोरिंग फोर्स, ठीक है। तो यहाँ पे अगर ये, अ, वर्टिकली इक्विलिब्रियम में है तो summation of forces along y equal to zero ले सकते हैं। इसका मतलब n plus F sine theta is equals to बनेगा एम जी। यहाँ पे n is equals to M G नहीं है, समझ में आ रहा है क्या?
Yes sir.
Yes.
Then forces along x अगर चाहिए और बोला है कि ये फोर्स अप्लाई करने से ये बॉडी एक्सेलरेट हो रही है और मोशन में है कुछ देर के लिए विथ एक्सेलरेशन ए, तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में क्या इक्वेशन बनेगा बोलो?
F cos theta is equals to T.
F cos of theta minus T is equals to M A. मैंने बोला क्या, एक्सेलरेटेड मोशन में, इक्विलिब्रियम में नहीं बोला अभी तक। तो हमें क्या करना पड़ेगा, Summation of forces along x equals to M A लिखना पड़ेगा।
Yes sir.
उसमें रूल है कि जो एक्सेलरेशन की डायरेक्शन में है वो पॉजिटिव, इसलिए एफ कॉस थीटा पहले एंड टी जो है वो अपोजिट डायरेक्शन में, that's why negative, is equals to बना एम ए। क्लियर?
yes.
अब सेम क्वेश्चन है, वैल्यू दे देते हैं। उसी क्वेश्चन में बोला है कि ब्लॉक का मास है टेन के जी, अप्लाइड फोर्स है 200 न्यूटन एंड जो इंक्लिनेशन है वो है 60 डिग्री। तो उस पर्टिकुलर केस में आप कैलकुलेट करेंगे कि नॉर्मल कॉन्टैक्ट फोर्स कितना एग्जर्ट होगा ब्लॉक के ऊपर एट द गिवन इंस्टेंट, कोई भी एक पर्टिकुलर इंस्टेंट पे। एंड उसके बाद में ज...
Sir ये 200 न्यूटन 60 डिग्री पे एक्ट हो रहा है ना?
हाँ यस, सेम डायग्राम है ये वाली डायग्राम में फिर से रिड्रॉ करता हूँ। और यहाँ पे आपको पूछा गया है कि जो एक्सेलरेशन होगा सिस्टम का वो कितना रहेगा, ठीक है। तो डायग्राम को मैं फिर से लेके जाता हूँ नीचे। ये गिवन डेटा बस न्यूमेरिकल वैल्यू के फॉर्म में है एंड ये आ गई उसकी डायग्राम, बाकी कंडीशन सेम रहेगी। चलो बोलो कितना आता है, क्या आता है।
वही इक्वेशन यूज करेंगे। तो यहाँ पे हमने देखा था एन प्लस कौन था, N plus F sine theta, वो इक्वल्स टू एम जी था।
F sine theta.
तो एन चाहिए हमें, तो ये बनेगा M G minus F sine theta. M G कितना होगा 100 माइनस एफ कितना है 200 into sine sixty. Sine sixty कितना होता है
Root three by two.
Hundred root three.
Check करो एक बार कितना आता है ये, मैंने
Sir hundred root three.
हाँ सर, वो फोर्स टू हंड्रेड था।
200 था क्या? ओके, 100 रूट थ्री ना,
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है। तो कितना आता है फिर ये निगेटिव में आ रहा है,
हाँ sir.
Yes sir.
ये मास को जो है ना ये 30 के जी ले लो, निगेटिव में नहीं आना चाहिए। तो अगर मास को मैंने 30 किया तो ये 300 हो जाएगा बस। चलो अब कितना आएगा, 300 माइनस रूट थ्री कितना है, करो कैलकुलेशंस, एडिशन सब्सट्रैक्शन पटपट,
One two seven.
Confirm. Then एक्सेलरेशन के लिए हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में इक्वेशंस क्या बनेंगे, F cos of theta minus T is equals to M A बनेगा, ठीक है।
हाँ सर।
और यहाँ पे हमें टी के बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, तो आपको एक्सेलरेशन दे देते क्वेश्चन में। एक्सेलरेशन दिया है आपको 4 मीटर पर सेकंड का स्क्वायर, तो टेंशन कैलकुलेट करना है, ठीक है। टेंशन कितना होगा, तो यहाँ पे टेंशन कैलकुलेट करने के लिए फिर हम इसको लिखेंगे T equals to F cos of theta minus of M A. अब एफ कितना है 200, मतलब ये 100, मास कितना है 30, 30 इंटू 4, एक्सेलरेशन 4 नहीं है, एक्सेलरेशन 2 है, 30 into 2 that will be 60। तो कितना टेंशन डेवलप होगा
Forty.
40 Newton, ठीक है। मतलब पहले जो क्वेश्चन हमने सॉल्व किए वही है, कुछ भी अलग प्रोसेस नहीं है, बस वहां पे स्ट्रिंग का टेंशन था उसको रिप्लेस करके हम क्या कर रहे हैं, स्प्रिंग का टेंशन ले रहे हैं। एंड अगर वहां पे स्प्रिंग कांस्टेंट दे देते हैं तो डिस्प्लेसमेंट कैलकुलेट करने के लिए हम उसको यूज कर रहे हैं, ठीक है। बेसिकली फिर से वर्टिकली एक स्प्रिंग है, उसको फ्रीली सस्पेंड किया है और बोला है कि यहाँ पे जो ब्लॉक है वो है 5 केजी का। अगर यहाँ पे स्प्रिंग कांस्टेंट 20 न्यूटन पर मीटर है तो इक्विलिब्रियम पोजीशन में इसका डिस्प्लेसमेंट कितना होगा, करो कैलकुलेट। सिंपल है अब एकदम।
सबसे पहले फ्री बॉडी डायग्राम नीचे जाएगा 50, तो ऊपर जो टेंशन रहेगा जिसको अपन रिस्टोरिंग फोर्स बोल सकते हैं वो भी कितना रहेगा 50। लेकिन रिस्टोरिंग फोर्स का फॉर्मूला होता है के इंटू एक्स, तो डिस्प्लेसमेंट बनेगा एफ बाय के, तो ये बनेगा 50 बाय 20, 2.5 क्या
2.5 मीटर।
मीटर, ठीक है। <coughs> उसी तरह से आपको बोला है कि एक स्प्रिंग है, फिर से एक ब्लॉक को कनेक्टेड है, ब्लॉक का मास दिया है आपको 50 केजी एंड आपको बोला है कि ये इक्विलिब्रियम पोजीशन में है at a distance of 20 centimetre. 20 centimetre इतना, अ, डिस्प्लेसमेंट पे ये इक्विलिब्रियम पोजीशन पे आ रही है। जब हम इसको खींचने के लिए फोर्स अप्लाई कर रहे थे और वो फोर्स था 200 न्यूटन, तो स्प्रिंग का कांस्टेंट या फिर फोर्स कांस्टेंट कितना होगा ये हमें कैलकुलेट करना है। वही एकदम सिंपल, एक स्टेप में फॉर्मूला पुट करके सॉल्व करना है, सिंप्लीफाई करना है। क्या करना होगा फिर से, applied force equal to restoring force होगा, तो ये F बनेगा के एक्स और हमें चाहिए K, तो K बनेगा F by X। F कितना है 200 और X कितना दिया है 20 सेंटीमीटर, 20, 20 सेंटीमीटर मतलब 20 इंटू टेन की पावर माइनस टू मीटर, तो ये वेरी गुड, तो K कितना दिया है आपको 1000 न्यूटन पर मीटर।
0.2 सर 1000।
सेम क्वेश्चन में अगर आपको बोला है कि K को अगर अपन 1000 की जगह पे 2000 ले लेते हैं तो इक्विलिब्रियम कितने डिस्टेंस पे आएगा, सेम क्वेश्चन है, बस K को डबल किया तो इक्विलिब्रियम कितने डिस्टेंस पे आएगा ये कैलकुलेट करना है।
सर क्वेश्चन वापस बोलो।
सेम क्वेश्चन है पूरी प्रोसेस, बस यहाँ पे बोला है कि जो K है स्प्रिंग का वो 2000 कर दिया, जो 1000 था उसको, अप्लाइड फोर्स जो है वो सेम रहेगा, तो डिस्प्लेसमेंट कितना बनेगा। करेक्ट है सनी, देख लिया मैंने, यस।
10।
फिर से वही formula, F equals to K X, तो X equals to F by K, 10, F कितना था 200 अपॉन 2000 मतलब 0.1 मीटर, 10 सेंटीमीटर बोल सकते हो उसको, ठीक है। तो displacement will be 10 centimetre in that case.
अगेन बोला है कि इस तरह का एक ब्लॉक है और उसको अपन खींच रहे इस डायरेक्शन में बाय एन अननोन फोर्स। कितना फोर्स है मालूम नहीं है, और बोला गया है कि ये सिस्टम जो है इक्विलिब्रियम में आ गई इस पोजीशन पे, और स्प्रिंग का कांस्टेंट यहाँ पे दिया था 500 न्यूटन पर मीटर, और इक्विलिब्रियम आ गया at a distance of 100 centimetre. तो इसका मतलब अप्लाइड फोर्स कितना होगा? वेरी गुड, चलो सनी का आंसर आ गया, बाकी लोग क्या
फिफ्टी।
फिर से वही F equals to K X करेंगे। के कितना है 500, एक्स कितना है 1, तो 500 न्यूटन। 50 कैसे कीर्ति? श्रवण सबका 50 आ रहा है। सनी क्या था आंसर एक बार फिर से बोल।
फाइव हंड्रेड न्यूटन ही था सर।
सर मैंने वो टेन ले लिया।
ऐसे कैसे 10 लेते हो बेटा, यहाँ पे लिख के दिया है ना। चलो नेक्स्ट, स्प्रिंग है, यहाँ पे ब्लॉक है, लेकिन ये ब्लॉक का मास अननोन है, कितना है मालूम नहीं है। हमें मालूम है कि स्प्रिंग जो कनेक्ट की है उसका स्प्रिंग कांस्टेंट है 1000 न्यूटन पर मीटर एंड इक्विलिब्रियम आ रहा है at a distance of 50 centimetre. तो मास ऑफ द ब्लॉक कितना होगा बोलो। कीर्ति ध्यान से देखो आप, 50 है 100 है क्या है? चलो करो सॉल्व पटपट। वेरी गुड, 50 केजी। चलो देखते हैं कंडीशन क्या है कि अगर वो इक्विलिब्रियम में है, इसका मतलब नीचे एक्ट होने वाला जो mg है वो रिस्टोरिंग फोर्स को बैलेंस करेगा, मतलब F equals to mg रहेगा। और F को अपन लिखते हैं एज ए के एक्स, मुझे चाहिए m, तो m बनेगा के एक्स अपॉन जी। अब k कितना है, k है 1000, x कितना है 50 सेंटीमीटर, मतलब वो बनेगा 0.5 मीटर, 0.5 डिवाइड बाय जी मतलब है 10, तो एक जीरो यहाँ पे जाएगा, एक जीरो डेसिमल को शिफ्ट करेगा, तो ये 5 इंटू टेन मतलब बनेगा 50 के जी, 50 किलोग्राम। क्लियर? सेम है सबका आंसर।
Yes sir.
तो अभी जो है हमने स्प्रिंग रिलेटेड प्रॉब्लम को इंट्रोड्यूस किया है, लेकिन सारे जो क्वेश्चंस आज के लेक्चर में हमने सॉल्व किए तो उसमें हर बार जो बॉडी की अरेंजमेंट थी वो इक्विलिब्रियम में कंसीडर की है।
अभी आगे जाके कल के लेक्चर में क्या होगा, इसी इक्विलिब्रियम को अपन डिस्टर्ब करेंगे। अब डिस्टर्ब कैसे कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे एक ब्लॉक कनेक्ट था और ये इक्विलिब्रियम में थी, तो बीच में आपको बोला जाएगा कि अगर मैं इस स्प्रिंग को यहाँ से कट कर दूँ या फिर यहाँ से कट कर दूँ तो ब्लॉक का एक्सेलरेशन कितना होगा, या फिर एक की जगह पे नंबर ऑफ ब्लॉक्स देंगे तो उनकी भी सेम अरेंजमेंट होगी, तो एक्सेलरेशन अगर है तब की केस में सॉल्व करने के लिए क्या करना पड़ता है वो पार्ट अपन कल के लेक्चर में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आज जो है आपको बस स्प्रिंग रिलेटेड जो भी नया पार्ट इंट्रोड्यूस हुआ है उसको देखना है, एंड if possible तो आप till 70 solve example from module कर सकते हो सॉल्व, या फिर कल भी सॉल्व करेंगे तो भी चलेगा। आज की जो एसबीटी रहेगी वो सिंपल क्वेश्चन जो आज हमने डिस्कस किए एंड तीन लेक्चर पहले, तीन दिन पहले जो हुआ है उसके ऊपर मिक्स एसबीटी रहेगी, ठीक है ना। तो आज के लेक्चर की जो है उसके चार पांच क्वेश्चंस रहेंगे, चार पांच क्वेश्चन प्रीवियस लेक्चर्स के रहेंगे। तो मॉड्यूल में से आज ज्यादा सॉल्व नहीं करेंगे तो भी कुछ इश्यू नहीं है, कल आपको करना ही पड़ेगा, या फिर कल करना है उससे अच्छा कुछ वर्क आज कर लेंगे तो वो आपको ईजी जाएगा, ठीक है। So remaining part we will continue on tomorrow's lecture.